Best friend forever. Best friend forever क्या हिंदी मीनिंग होता है, आइए इस छोटी सी वीडियो में देख लेते हैं। तो दोस्तों Best friend forever तीन वर्ड से मिलकर बनता है, best friend and forever. Best friend का मीनिंग होता है सबसे अच्छा मित्र और फॉर एवर मतलब हमेशा। तो दोस्तों बेस्ट फ्रेंड का मीनिंग हुआ सबसे अच्छा दोस्त जो हमेशा के लिए बना दोस्त। तो Best friend forever मतलब जो आपका ऐसा दोस्त जो हमेशा के लिए आपके साथ रहेगा या हमेशा आपके साथ फ्रेंडशिप निभाएगा, उसको आप इंग्लिश में Best friend forever, यह दोस्त मेरा हमेशा रहेगा। देखो दोस्तों कई बार क्या होता है कि कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो कुछ टाइम के लिए बनते हैं और कुछ कुछ टाइम के बाद वो आपको छोड़ के चले जाते हैं या आपकी दोस्ती टूट जाती है, तो वो आपके फॉर एवर फ्रेंड्स नहीं है। ऐसे फ्रेंड्स जो आपके बचपन से हैं या आप ही बने हैं लेकिन वो हमेशा तक रहेंगे, तो ऐसे दोस्तों को हम इंग्लिश में Best friend forever बोल देते हैं। चलिए दोस्तों से कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। I think that my best friend forever doesn't like me any more, मतलब मुझे लगता है कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त अब मुझे पसंद नहीं करता। तो दोस्तों Best friend forever मतलब सबसे अच्छा दोस्त, अगर वो आपको पसंद नहीं करता तो इसका मतलब वो आपका दोस्त हमेशा के लिए नहीं है, तो वो आपका बेस्ट फ्रेंड नहीं है। तो ऐसा दोस्त जो आपको पसंद भी करेगा और आपके साथ हमेशा रहेगा, उसी को आप Best friend forever बोलते हैं। तो मुझे लगता है कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त अब मुझे पसंद नहीं करता। दोस्तों इस सेंटेंस में Best friend forever का मीनिंग हुआ सबसे अच्छा दोस्त। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिलें। और दोस्तों vocabulary bank को आप इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं।